दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे men's T twenty world cup qualifiers match के बारे में, जो कि यहाँ से खेला जाएगा PNG वर्सेस जापान के बीच। दोस्तों ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर होने वाले हैं जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन करवा देंगे। कौन से वो प्लेयर होने वाले हैं, साथ ही साथ में कौन सा बैट्समैन कब बैटिंग करेगा, कौन सा बॉलर कब बॉलिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊँगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आप सभी को हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप सभी भाई टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर मैं आपको रिसेंट मैचेस का रिजल्ट भी बताऊँ तो आप देख सकते हो लगातार हमने हर मैचेस में यहाँ पे क्लीन स्वीप ही करा है, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में। भाई ये फ्री एंट्री आपको भी मिल सकती है। कैसे मिलेगी? सिंपल ही आपको कुछ नहीं करना। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप MyFab11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो MyFab11 आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस आपको MyFab11 app को डाउनलोड कर लेना है। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर आप लॉस में चल रहे हो फ्री में बीस हज़ार विन करके पूरा लॉस कवर कर सकते हो। अगर आप ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हो। सबसे पहले आपको MyFab11 app को डाउनलोड कर लेना है। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से आइए लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 app को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी फैंटेसी की टीम की, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है यार, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए तो यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों आपको पता है हमेशा हर वीडियो में मैं आपको हर प्लेयर के बारे में डिटेल के साथ एक एक चीज़ बताता हूँ, तो एक छोटा सपोर्ट आप कर सकते हो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके। उम्मीद करता हूँ जितने भी भाई इस वीडियो को देख रहे होंगे आप सभी ने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। बात करें अगर हमारी टीम के बारे में तो विकेट कीपर में अगर मैं बात करूँ डोरिगा को काफ़ी लोगों ने ले रखा है, लेकिन देखो रिसेंट मैचेस ये खेल नहीं रहे। अगर ये बंदा ये मैच खेलेगा तो मैं आपको टॉस के बाद अपडेट कर दूंगा और इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा और हम इनको पिक कर लेंगे। बाकी जो अभी खेल रहे हैं मैं उनके बारे में बताऊँ तो विकेट कीपर में हिला का आपके पास ऑप्शन है। बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे नंबर आठ पर रहता है, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। परफॉर्मेंस इनके अगर हम बात करें रिसेंट के चार मैचेस के बारे में तो उन चार मैचेस में इन्होंने जो है सिर्फ पंद्रह रन करे। बैटिंग ऑर्डर ही इतना नीचे रहता है, अगर यहाँ पे कोई और खेलेगा विकेट कीपर तो हम इनको फिर तो लेने की ज़रूरत ही नहीं है। बाकी अगर डोरिगा नहीं खेलते तो फिर रखना ही पड़ेगा, तो फिलहाल हम इनको ही लेके चलेंगे। बैटिंग के बारे में अगर मैं बात करूँ, टॉनी का आपके पास ऑप्शन है, ओपन करते हुए नजर आएंगे।
रीसेंट के बारे में अगर मैं बात करूँ इनके परफॉर्मेंस के बारे में, लास्ट पाँच मैचेस के बारे में, तो भाई लास्ट पाँच मैचेस में इस बंदे ने जो है रन बनाए और तकरीबन तकरीबन दोस्तों 130 से ज़्यादा इन्होंने रीसेंट के पाँच मैचेस में रन बनाकर आ रहे हैं। मुझे लगता है आप इनको बड़ी आसानी से अपनी टीम में लेके चल सकते हो। वहीं अगर यहाँ से केके के बारे में बात करें दोस्तों, ओपन करते हुए नजर आएंगे केके फ्लेमिंग। लास्ट पाँच मैचेस के बारे में अगर मैं इनकी परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ, किस टाइप का परफॉर्मेंस आए, तकरीबन 180 प्लस रन करे। मुझे लगता है इनके ऊपर भी आप रिस्क लेके चल सकते हो और इनको लेके चल सकते हो। वहीं सी बाबू के बारे में बात करें, देखो बैटिंग ऑर्डर नंबर छः रहने वाला है इनका और रिसेंट के चार मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूँ इनके परफॉर्मेंस के बारे में, सिर्फ आठ रन करे बैटिंग से, लेकिन ये कई कई बार बॉलिंग करवा लेते हैं। रिसेंट के पाँच में से तीन मैचेस में बॉलिंग करवाई है, विकेट इनको एक मिला है। अगर ट्राई करना है तो पहले बैटिंग करें इनकी टीम तो करिएगा, अदरवाइज़ आप ड्रॉप करके चल सकते हैं। वहीं दोस्तों यहाँ से एल लेक का आपके पास ऑप्शन है, ओपन करते हुए नजर आएंगे। लास्ट पाँच मैचेस के बारे में अगर मैं इनके परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ, भाई परफॉर्मेंस ही इतना अच्छा नहीं चल रहा है, तो स्मॉल लीग में मैं सजेस्ट नहीं करूँगा, बाकी ग्रैंड लीग में ज़रूर लेके चल सकते हो। वहीं यहाँ से सियाका के बारे में अगर मैं बात करूँ, वन डाउन खेलते हुए नजर आएंगे। लास्ट चार मैचेस के बारे में अगर मैं इनकी परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ, किस टाइप का इनका परफॉर्मेंस रहा है, तकरीबन 90 प्लस रन करे। अगर आप चाहो तो इनके ऊपर ज़रूर रिस्क लेके चल सकते हो, स्मॉल लीग हो चाहे ग्रैंड लीग, इस बंदे को ज़रूर रख लीजिएगा। फिलहाल तो मैं नहीं रख रहा, लेकिन टॉस के बाद ज़रूर मैं इनको अपनी टीम में रखने की पूरी पूरी कोशिश करने वाला हूँ, इस चीज़ को ध्यान में रखना है। मियाँ के बारे में बात करें, काफ़ी नीचे बैटिंग ऑर्डर रहता है। लास्ट पाँच मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूँ इनके परफॉर्मेंस के बारे में, ट्वेंटी रन करे, मैं इनको सजेस्ट नहीं करूँगा दोस्तों। बाकी एच इरी का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। इरी के बैटिंग ऑर्डर के बारे में बात करें, नंबर पाँच बैटिंग करेंगे और रिसेंट के चार मैचेस के बारे में अगर मैं इनके परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ, एटी प्लस रन करे, फर्स्ट बैट में इनको ट्राई करके चल सकते हो, कभी कभी बॉलिंग भी करवा लेते हैं। दो फिलहाल हमारे बैट्समैन रहने वाले। ऑलराउंडर के बारे में अगर मैं बात करूँ, यहाँ से कुरानों का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अब इनके परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ दोस्तों कि आ, किस नंबर पे आपको जो है यहाँ पे बैटिंग करते हुए नजर आने वाले, तो वो भी मैं आपको बताता हूँ। देखिए बैटिंग ऑर्डर जो रहने वाला है वो तकरीबन नंबर सात रहने वाला है। रिसेंट के पाँच मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूँ इनके परफॉर्मेंस से, तकरीबन यहाँ पे फोर्टी प्लस इन्होंने रन करे, बट ये बॉलिंग भी करवाएंगे और लास्ट पाँच मैचेस में छः विकेट निकाले और सभी मैचेस जो लास्ट पाँच खेले इन्होंने उसमें विकेट निकाले, इसलिए मैं लेके चल रहा हूँ। सी अमीनी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, नंबर चार बैटिंग करेंगे, प्लस बॉलिंग भी आपको करके देते हैं। रिसेंट के चार मैचेस के बारे में अगर मैं या फिर पाँच मैच के बारे में भी बात करूँ दोस्तों, उसमें तकरीबन हंड्रेड प्लस इन्होंने रन करे बैटिंग से और बॉलिंग से भी सिक्स विकेट निकाले। मुझे लगता है इनको तो आप अपनी टीम में लेके चल सकते हो। एस रविचंद्रन के बारे में अगर हम बात करें, नंबर चार बैटिंग करते हुए नजर आने वाले, प्लस बॉलिंग करवाएंगे। रिसेंट के पाँच मैचेस के बारे में बात करूँ, हंड्रेड प्लस रन इन्होंने करे दोस्तों। बॉलिंग पाँचों मैचेस में करवाई है, हालांकि विकेट नहीं मिला, लेकिन मैं इनको लेके ज़रूर चल रहा हूँ क्योंकि बैटिंग बॉलिंग आपको करके देते हैं। असाद वाला ओपन करते हुए आपको नजर आने वाले अच्छे प्लेयर है, कभी-कभी बॉलिंग डाल देते हैं। बाकी रिसेंट के पाँच मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूँ, 150 प्लस इन्होंने स्कोर कराए, बैटिंग से तो शानदार फॉर्म में चल रहे हैं, आप इनको लेके चल सकते हो।
वहीं अगर यहाँ से ताकेशी के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों, इब्राहिम ताकेशी नंबर तीन आपको खेलते हुए नजर आएंगे। लास्ट पाँच मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूँ इनके परफॉर्मेंस के बारे में, सेवेंटी प्लस इन्होंने रन बनाए और चार इन्होंने विकेट भी निकाले। बैटिंग बॉलिंग आपको करके दे रहे हैं, इसलिए आप इनको लेके चल सकते हो। बाकी तकाडा का फॉर्म इतना अच्छा नहीं है। और यहाँ से अगर हम बात करें सुजुकी का आपके पास ऑप्शन है, नंबर पाँच आपको बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, प्लस ये भी बॉलिंग करेंगे। रिसेंट के पाँच मैचेस में सेवेंटी प्लस इन्होंने स्कोर करा है, प्लस फोर विकेट इन्होंने भी निकाले और इनको भी मैं लेके चल रहा हूँ। देखिए ऐसे बंदे, ऐसे प्लेयर जो बैटिंग बॉलिंग करके दे रहे हैं, एक ऐसे ऑलराउंडर, उनको कभी ड्रॉप मत करिएगा, उनको हमेशा अपनी टीम में लेके चलोगे तो फ़ायदे में रहोगे। वहीं यहाँ से रायले का ऑप्शन होने वाला है। लास्ट पाँच मैचेस के बारे में बात करूँ तो तीन विकेट निकाले, फर्स्ट बैट में ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज ड्रॉप करके चल सकते हो। कोई खास मुझे इतना जो है लगे नहीं। फिलहाल छः हमारे ऑलराउंडर रहने वाले। बॉलिंग के बारे में अगर मैं बात करूँ, जो ऑप्शन होने वाला है वनुआ खेले नहीं, ये मैच खेलेंगे तो ट्राई करना रखना ही है, ओपन डेथ में आपको बॉलिंग करवाएंगे। कुंबरे के बारे में अगर हम बात करें, इनका क्या परफॉर्मेंस रहने वाला है, रिसेंट के पांच मैचेस के बारे में बात करूं, छः विकेट इन्होंने अभी तक निकाले। वहीं कुबोता का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, इनके बारे में अगर मैं बात करूं, देखिए इनके ओवर वगैरह कर सकते हो। रिसेंट के पांच मैचेस में छः विकेट निकाले, बट ओवर वगैरह इनके कर सकते हैं। मौर्य को जरूर आप रख सकते हो, विकेट टेकर बॉलर है, आपको हर कंडीशन में विकेट निकाल के देते। रिसेंट के पाँच मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूँ, आठ विकेट इन्होंने निकाले। वहीं अगर यहाँ से किसी और के बारे में बात करें दोस्तों, तनियामा का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें, देखो ओवर कर सकते हैं, लास्ट चार मैचेस में सिर्फ वैसे भी दो ही विकेट निकाले। करीको के बारे में अगर मैं बात करूं, जॉन करीको लास्ट में एक विकेट निकाले। और रिसेंट के पाँच मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूं तो भाई इस बंदे ने रिसेंट के पाँच मैचेस में आठ विकेट आराम से निकाल लिए, तो इनको भी आप ट्राई कर सकते हो। बाकी कोई ऑप्शन नहीं है। फिलहाल मैं यहाँ से पीयूष को रख रहा हूँ और मौर्य को लेके चल रहा हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन, कैप्टन मेरे अमीनी रहेंगे, वाइस कैप्टन मेरे अशाद वाला रहने वाले। बाकी इनके अलावा अगर आप किसी को करना चाहते हो तो इब्राहिम हो जाते, इनके भी ऊपर आप रिस्क लेके चल सकते हो। रविचंद्रन भी एक अच्छे ऑप्शन बन जाते। टीम के प्रीव्यू के बारे में बात करें, फिलहाल ही हमारी टीम का प्रीव्यू आप देख सकते हो। आप इस टीम के साथ कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लीजिएगा। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों अगर आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, कुछ नहीं करना, सिंपल सबसे पहले MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लेना है। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप MyFab11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो MyFab11 आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस आपको MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लेना है, लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं मैच टाइम टेलीग्राम चैनल पर, टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा और मैच टाइम एक्टिव रहिएगा।